आज है हमारा सिस्स रोजा और आज हम एक हदीश सिखेंगे जो के है रम्जान के बारे में और रोजेदारों के बारे में रोजा कहा रखते हैं हम इधर इधर रखते हैं zod sacrific हमे रोजा में रखते हैं तो हमें इसका उभीना सवाथ मिलता है कि ये लुउजार ने रखना चाहिए और różne मेरे लिए है रहते हैं हम तो हमें उसका सवाब बहुत सारा मिलता है बहुत चारा बहुत चारा तो जब हम रोज़ा रखते हैं और सबसे इंपॉर्टन जब हम किसी और रोज़ेदार को रोज़ा अफ़तार कराते हैं यानि कि हम उसके लिए अफ़तार का समान प्रोवाइड करते हैं तो हमें उतना ही सवाब मिलता है जितना हमें रोजा रखके मिलता है क्योंकि हम पूरा दिन जब भूके रहते हैं, प्यासे रहते हैं तो हमें ऐसास होता है कि कितनी बड़ी नेमत है खाना खाना, पानी पीना खास तौर पे तो कियूंकि पूरा कि दिन थे फ़ीन ना को बढ़ाने के बारे में एक हदीथ है जो कि आज मैं आप सर शीर करूंगी जिस ने किसी रोज़दार को अफ़ीन आया तो ने से वह वन Huge भी सवाव में कुछ भी कमीना होगी जानि कि जब हम किसी रोज glossidaar को अफ़तर कराते हैं तो हमें बहुत जादा सवाब मिलता है वैसे मी हम किसी को help करते हैं तो रमजान में उसका सवाब 70 गुनाश्यदा के ताग्लों तो अगर हम किसी रोज़तर को अफ़तर करांगे तो का यह आ दो雜ा having जरब इतना सार सवाब मिलेगा , जब हम इसी रोज़ातों कराएंगे तो हमें क्या करना चाहिए , हमें खाना बनाना चाहिए , और देखना साहिए क्या है हग्दाय जो खाना एपोडने ही कर सकते है , जिनके पास रोज अचा खाना खाना कुछ नहीं है या हमारे relatives कुछ ऐसे होते हैं जो के बहुत अच्छा खाना नहीं खा सकते तो हमें उनकी help करनी चाहिए और उन खास तर पर Ramadan में ताके अगर हम अच्छा खाना खा रहे हैं तो वो लोग भी अच्छा खा सकें है ना? येस तो ये यम्मी यम्मी खाना खा सकें और और अल्हम्दुलिल्ला कह सकें तूज भी खा सकें ये ये थी आज की हदेश और उमीद है कि आपको याद रहेगा कि इस रमजान आपने क्या करना है? शेरिंग करनी है शेरिंटोई येस ट्वाइज इस ट्वाइज इस ट्वाइज इस ट्वाइज येस अब हम कर मेलेंगी एक और नहीं एपिसोड के साथ आज के लिए आज के लिए आपिस आपिस